Bharatiya Janata party के करोड़ों कार्यकर्ताओं के लिए संकल्प लेने का दिन है। आज पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की जयंती है और दीनदयाल जी को याद रखकर हम सब हर साल संकल्प लेकर पार्टी को आगे बढ़ाते हैं। और अगली दीनदयाल जी की जयंती आएगी, उसके पहले पांच राज्यों में विधानसभा के भी चुनाव आएंगे और केंद्र के अंदर लोकसभा का चुनाव भी आएगा। मित्रों, दीनदयाल जी के शुरू किए हुए काम को आज modi जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत आगे बढ़ाया है। और आज जो पार्टी कभी दस सदस्यों से शुरू हुई, वो पार्टी ग्यारह करोड़ सदस्यों के साथ विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक संगठन बनकर खड़ी। अठारह सौ के करीब विधायक देश भर की विधानसभाओं में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता विधायक बनकर सेवा का काम कर रहे हैं। उन्नीस प्रदेशों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है। केंद्र के अंदर तीन सौ तीस से ज्यादा सांसद दोनों सदनों में भारतीय जनता पार्टी के भारतीय जनता पार्टी की बात को रखते हैं, जनता की आवाज बनकर खड़े हैं। और केंद्र में पहली बार गैर कांग्रेसी दल की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी हमारे प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी के नेतृत्व। और एक दृष्टि से देखें तो भारत के मानचित्र पर देश के सत्तर प्रतिशत भूभाग पर आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार श्री narendra modi के नेतृत्व में जनता की सेवा करने के लिए आगे बढ़ी है। और आज ऐसे समय पर ये सुंदरलाल पटवा सभागार में हम सब एकत्रित आए हैं जब दीनदयाल जी की जयंती है और अगला साल देश का भविष्य निश्चित करने वाला है, भारतीय जनता पार्टी को भी आगे बढ़ाने का संकल्प करने वाला है। मित्रों, मैं इस महाकुंभ के अंदर लाखों की संख्या में जो कार्यकर्ता उपस्थित है वो सभी को कहना चाहता हूं, मैं बार बार कहता हूं, कि सत्तर प्रतिशत भूभाग पर आज भारतीय जनता पार्टी की सरकारें देश की जनता की सेवा कर रही है, मगर हमें इससे संतोष नहीं मानना है। ये सर्वोच्च नहीं है, सर्वोच्च भी उन्नीस में आना बाकी है। भारतीय जनता पार्टी को हर गांव, हर बूथ, हर राज्य तक पहुंचाने का काम कार्यकर्ताओं ने करना है। इसीलिए आज इस महाकुंभ में जितने भी कार्यकर्ता हैं, लाखों की संख्या में मध्य प्रदेश के हर बूथ से पैंसठ हजार से ज्यादा बूथों से जो कार्यकर्ता आए हैं, हम सब एक संकल्प लेकर जाएं कि आने वाले पांच चुनाव और आने वाला लोकसभा का चुनाव, ये मध्य प्रदेश से एक ऐसी हवा बनाए जो हवा धीरे धीरे आंधी में और लोकसभा का चुनाव आते आते सुनामी में परिवर्तित कर कर भारतीय जनता पार्टी का ध्वज फिर से एक बार ऊंचा करने का काम करें। मित्रों, अभी शिवराज जी ने मध्य प्रदेश के विकास की गाथा बताई, मैं तो आश्चर्यचकित होकर सुन रहा था। हाथ में कोई कागज नहीं था, कोई आंकड़े नहीं थे, एक के बाद एक योजनाएं निकल रही थी। ऐसा तभी होता है जब लोक सेवा का संकल्प राजकीय स्वार्थ के लिए न हो, मन से लोक सेवा का संकल्प लिया हो, तभी हो सकता है। और मैं पार्टी की ओर से भाई शिवराज जी को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि आपके नेतृत्व में ये बीमारू राज्य आज विकसित राज्य बना है और ये विकसित राज्य अगले पांच साल में समृद्ध राज्य बनने की दिशा में आगे बढ़ेगा। कांग्रेस पार्टी को इनके नेताओं के भाषण सुनते हैं, उनको स्वप्न आते हैं। अभी अभी राहुल बाबा कहीं भाषण कर रहे थे और कह रहे थे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनेगी। राहुल बाबा, स्वप्न देखने की कोई मनाही नहीं, मगर किसके आधार पर करते हो? किसके आधार पर मध्य प्रदेश की जनता के सामने वोट मांगेंगे? राजस्थान, छत्तीसगढ़ की जनता के सामने वोट मांगेंगे? दस साल यू पी ए का जो शासन चला, बारह लाख करोड़ के घपले, घोटाले, भ्रष्टाचार करने वाला शासन के आधार पर मांगेंगे? मौनी बाबा मनमोहन सिंह के नेतृत्व में अनिर्णायक सरकार बनाई, फैसले नहीं लेती थी, नीतिगत बातों में लकवा हो गया था, वो सरकार के आधार पर मांगोगे वोट?
देश की सुरक्षा को ताक पर रखने वाली सुरक्षा नीति लेकर आप आगे बढ़े, इसके आधार पर मांगोगे? अर्थव्यवस्था का बंटाधार कर दिया, इसके आधार पर वोट मांगोगे? या मध्य प्रदेश के अंदर राजा महाराजा और उद्योगपति की आपकी जो टिकड़ी है, इसके आधार पर वोट मांगोगे? जरा आप बताओ तो। मध्य प्रदेश ने कम मौका नहीं दिया। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, उसके दस साल पहले तक यहां पर श्रीमान बंटाधार का शासन था। दस साल तक मध्य प्रदेश की जनता ने आपको मौका दिया। लगभग लगभग पैंतालीस साल से ज्यादा समय मध्य प्रदेश पर शासन किया और क्या किया? आजादी के वक्त मध्य प्रदेश का कंट्रीब्यूशन देश की जी डी पी में जो था उससे भी नीचे ले गए। मध्य प्रदेश को एक बीमारू राज्य बनाकर छोड़ दिया। प्रदेश की जनता ने एक फैसला किया कि बहुत देख लिया कांग्रेस को, अब हम भारतीय जनता पार्टी को मौका देंगे। और अठारह साल हो गए मित्रों, भारतीय जनता पार्टी की सरकार दिन दूनी रात चौगुनी प्रगति कर कर आज मध्य प्रदेश के हर गांव में खुशहाली पहुंचाई। ये हमारा रिकॉर्ड है। पहले तो अकेली मध्य प्रदेश की सरकार लगी थी, क्योंकि यू पी ए की सरकार, सोनिया मनमोहन की सरकार, शिवराज सिंह सरकार को, भारतीय जनता पार्टी की सरकार को मदद नहीं करती थी। मगर मध्य प्रदेश की जनता की कृपा से ही केंद्र में भाई narendra modi की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। और पहले एक इंजन जो काम करता था शिवराज सिंह की भाजपा सरकार का, इसके साथ एक बड़ा इंजन भारत सरकार श्री narendra modi का भी लग गया और मध्य प्रदेश का विकास द्रुत गति से आगे बढ़ा। पहले यू पी ए के काल में अन्याय होता था, भाजपा की सरकारों को पैसे नहीं दिए जाते थे, इन्वेस्टमेंट करने वालों को डराया जाता था। मैं भी गुजरात में था, हमारा अनुभव था, कोई गुजरात में इंडस्ट्री लगाने आता था तो तुरंत रेड हो जाती थी उसके यहां। पानी के लिए पैसे नहीं, किसानों के इरिगेशन के लिए पैसे नहीं, गरीबों के मकान के लिए पैसे नहीं। अब अब ऐसी स्थिति नहीं है। यहां पर शिवराज सिंह जी की मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और मध्य प्रदेश की जनता की कृपा से ही बनी, ऊपर भाजपा की श्री narendra modi की सरकार है। ये दोनों सरकारें मध्य प्रदेश को आगे ले जाने के संकल्प से साढ़े चार साल से लगी है और मध्य प्रदेश के अंदर आज जगह जगह पर इसके परिणाम दिखाई पड़ते हैं। मित्रों, भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार केंद्र में बनी उसने ढेर सारे काम किए, शिवराज जी ने गिनाए हैं, मगर मैं कहना चाहता हूं ये सबसे बड़ा काम अगर narendra modi सरकार ने किया है तो देश का गौरव बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री ने किया।